दिन की शुरुवात हुई ये ब्यूटिफल सन्राइज देखते हुए जैपू टु आगरा हाइवे पर हलो हाई नमस्ते दोस्तो वेलकम टू व्लोग्स बायामी मैं आप पहुची हूँ ताज महल देखने के लिए और ठीक सामने की तरफ है यही ताज महल की एंटरेंस और बाहर ही मुझे मिल गए है ये 10 रुपीज के फुट गलफ जिने पैरों में पहनना है ताकि ताज महल में बिल्कुल भी गंदगी ना हो और सामने ये एक स्कैनर लगा हुआ है जहांसे आप उनलाइन टिकेट बुक करवा सकते हैं बट ये साइट ओपन नहीं हो रही थी इसलिए हम अंदर लाइन में लगे भीड आप देख सकते हैं सुबह 9 बजे का टाइम है 50 रुपीज टिकेट है आपकी ताज महल में एंट्री की और अंदर एक और टिकेट आपकी लगती है 200 रुपीज की में जहां पर आपको उपर जाके ताज महल के अंदर देखना है वो मैं आपको आगे व्लॉक में बताऊंगी आए अंदर चलते हैं सो टिकेट लेनी है आपको लेफ्ट साइड स दोस्तों वेस्ट साइड से मैंने ली एंट्री और सामने पाया एक यह बहुत ही हूज गेट चुकि में एंट्रेंस थी ताज महल की इसके बाहर भी लोग पिच्चर्स क्लिक करवा रहे थे क्योंकि यह बहुत ही हूज था बहुत ही प्यूटिफुल था इसका जो आकिटेक और दोस्तों इसी गेट में है यह इन्फोमेशन के इंद्र जान से कुछ पूछना हो तो आप पूछ सकते हैं और सामने यह कुछ सीडियां जा रही थी इसी गेट के अंदर से मैंने सोचा शायद मैं पहुंच जाओ इसके टॉप पर और ताजमहल का व्यू ले सकूँ बट ऐसा कुछ नहीं हुआ यह थोड़ी सी सीडियां थी जो हमें अंदर का ही व्यू दे रही थी और कुछ बाहर का में गार्डन एरिया का व्यू दे रही थी तो यहाँ पर घूम गाम के मैं वापस से चल पड़ी थी त ताजमहल देखने के लिए में गेट से सीधा-सीधा अंदर की तरफ सो अभी मैं हूँ ताजमहल के सामने गार्डन एरिया में और जैसे जैसे वाक करके मैं इसके पास जा रही हूँ ना वैसे वैसे ये और भी ब्यूटिफुल लग रहा है और इसके बाद क्या था बस कुछ ब्यूटिफुल सी पिचर्स कैप्चर करनी थी ताजमहल गए और शांती से बैटकर अगर उसको नहीं देखा तो क्या देखा कुछ पल वही बिताने के बाद मैंने अपनी वाक वापस से चालू करी और देखा कि आसपास भीड जो है बढ़ती ही जा रही है और उसी के साथ मजा भी बढ़ता ही जा रहा है सुबह के करीब 10 बजे है और देखिए ताजमहल में कितनी भीड है और गार्डन के बीच था ये एक फाउंटेन एरिया जहां पर बहुत ही जादा रश था यहां पर आसपास गार्ड भी थे क्योंकि भीड बहुत जादा हो रही थी और टाइम टू टाइम वो उसको हटा रहे थे यहां से जो व्यू मिल रहा था ताजमहल का वो बहुत ही ब्यूटिफुल था सो डेफिनिटली यहां पर तो फोटोज लेना बनता ही है सो फाइनली अब टाइम आ गया है ताजमहल को अंदर से देखने का सो हमने भी वॉक स्टार्ट कर दी है और जो उपर की तरफ आप जाएंगे उसकी अलग से टिकेट लगती है 200 रुपीज जो आप में गेट से भी ले सकते हैं और अंदर ताजमहल के पास आकर भी ले सकते हैं सो टोटल आपको लगेंगे 250 रुपीज ताजमहल को पूरा व्यू करने के लिए ताजमहल को पहली बार इतनी बास से देखना एक अलग ही फिलिंग है ये सामने है ताजमहल और इसके ठीक पास में वो है यमना नदी जहां मैं जा रहे हूँ यमना नदी को देखने के लिए क्योंकि एकतम शांत पानी है बिलकुल भी आवाज नहीं हो रही तो कहीं ने सकते कि पास में नदी बह रही है लेकिन ये जो नजारा है यमना नदी का ये भी है काफी ब्यूटिफुल ताज महल के बारे में कुछ बाते तो हम सबको पता है जैसे कि शाह जाह ने बनवाया था ये मुम्ताज के लिए और सन 2007 में Seven Wonders of World में शामिल हो गया इंडिया का ताज महल लेकिन कि आपको ये बात पता है कि ये जो वाइट मार्बल आप देखते हैं संगे मर्मर का पत्थर ये लाया गया था उस टाइम पर राजिस्थान के मकराना डिस्ट्रिक्ट से और ये सामने की तरफ जो आप केट देख रहे हैं इसके उपर जो वाइट टोम बने हुए हैं ये हमेशा से ऐसे नहीं थे इनको बाद में बनवाया गया है ताकि ये मैच कर सके ताज महल के आर्किटेक्चर से पूरे फ्लोर पर इसी तरीके के होल्स आपको नजर आएंगे और उस टाइम का आकिटेक्चर तो था कमाल का ही लेकिन माइंड भी था बिलकुल हर चीज का ध्यान रखा गया था और वहां सामने की तरफ से मैंने टिकेट ली उपर ताज महल को विजिट करने के लिए ताज महल के अंदर वीडियोग्राफिय अलाओड नहीं थी इसलिए मैंने यहां पर कुछ पिच्चर इंसर्ट करी हैं यहां दो मकबरे हैं जिने 28 तरीके के अलग-अलग प्रीशे स्टोन से सजाया गया है और इसी के बाद मैंने ले ली यहां से एक्जिट लेकिन एक खास को देखा इतनी पास से यह ब्यूटिफुल लोटस के फ्लाज यहां पर बने हुए हैं और यह अलग-अलग तरीके के स्टोन से काम किया गया है बहुत ही अच्छा लग रहा था और यह एक्जिट गेट बहुत ही बड़ा हीूज इसके जस सामने की तरफ है यमना नदी जहा कुछ पल बिताए शांती से दोस्तो ये था ताज महल व्लोग मेरी नजरों से वेरी ब्यूटिफुल दी ताज महल सिंबल ओफ लव बट आखिर है तो ये एक मगबरा ही तो क्यों न हम अभी से अपने बिलफ्ट को स्पेशल फील कराए हर पल जब वो हमारे साथ है हसते रहिए मुस्कुराते रहिए देखते रहिए व्लोग्स बाय यामी लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा मैं मिलती हूँ आपको अगले व्लोग में बबाय